अच्छा हाँ भाई अकाउंटेंट, एक काम करना तो अभी पाँच मिनट में ना बैंक वाले आने वाले हैं, उनको एक रिपोर्ट देनी है बहुत तगड़े वाली, trial balance, profit and loss account और बैलेंस शीट। अपना जो करंट में इकतीस जनवरी तक का बैलेंस है वो भी दिखे, और इकतीस जनवरी में जो भी लाइबिलिटी है वो पेमेंट करने के बाद भी क्या बच रहा है उसी चार्ट में दिखे, और जो डिफरेंस आ रहा है, कितना पेमेंट हुआ है, जो एडजस्टमेंट हुआ है, वो डिफरेंस वाला भी चीज़ वहीं पे दिखे। ठीक है, जाओ टैली से लेके आ जाओ, फटाक से निकाल लो। सर इतनी जल्दी कैसे हो जाएगा सर पाँच मिनट में? अभी तो मुझे पहले तो टैली का बैकअप लेना पड़ेगा, दो कंपनी एक साथ ओपन करनी पड़ेगी, एक कंपनी नॉर्मल वाली रखनी पड़ेगी, एक कंपनी में फिर एंट्री डालनी पड़ेगी, फिर दोनों का डिफरेंस मैं एक्सेल में निकालूंगा, तो टाइम तो लगेगा सर, इतनी जल्दी कैसे बन जाएगा सर? अरे यार हर बात मुझे ही बतानी पड़ती है तुमको। अरे टैली में कुछ एक फीचर रहता है, सिनेरियो करके सिनेरियो। अब देखो तुमसे ज़्यादा मुझे पता चल गया, मैं टैली यूज कर रहा हूँ जब से, तुमसे ज़्यादा फास्ट तो मैं ही सीख रहा हूँ। तुम क्या सीख के आए हो? एक काम करो, आशीष जी से पूछो और फटाक से निकाल के दो पाँच मिनट में, ठीक है?
तो जी हाँ दोस्तों, कभी-कभी होता ऐसा है कि अपने को चाहिए होती है कंपैरिजन रिपोर्ट कि अपना 31 मार्च तक या जब भी आपको बैलेंस शीट क्रिएट करनी है 30 सितंबर तक या 31 मार्च तक या 31 जनवरी तक, जब भी आपको एक फाइनल डेटा देखना है कि भैया अपना ये तो प्रीवियस पूरा बैलेंसेज है, अभी अपन अगर पेमेंट कर देते हैं, जो भी अपनी लाइबिलिटी है, अपना ड्यू है, अगर अपन उसको दे दें, पेमेंट कर दें, तो अपना फिर बैलेंस शीट की पोजीशन क्या आएगी, अपना प्रॉफिट लॉस का पोजीशन क्या आएगा, अपना ट्रायल बैलेंस कैसा दिखेगा। लेकिन अब आप तुरंत तो पेमेंट तो कर नहीं सकते हो भाई, आप जिसको भी चेक वगैरह दे रहे हो तो बात की चेक दोगे, जब भी क्लियर होगा तब क्लियर होगा। लेकिन टैली में दोस्तों एक ऐसी सुविधा है कि जिससे आप पेमेंट कर सकते हो, तो आपका बैलेंसेस में इफेक्ट भी उसका नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आपको रिपोर्ट वगैरह देखनी है तो आराम से आप उस चीज़ को देख भी सकते हो। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कि ये टैली में अपना किस तरीके से वर्क करता है, कैसे हम लोग इसको यूज करते हैं।
तो दोस्तों पहले तो ये देख लीजिए कि बॉस को कैसी रिपोर्ट चाहिए, उसके बाद फिर मैं बताता हूँ कि ऐसी टाइप की रिपोर्ट्स अपन कैसे जनरेट कर सकते हैं टैली के अंदर में। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे करंट लाइबिलिटीज करके कुछ बैलेंस आ रहा है, इकतीस जनवरी ही लिखा हुआ है, यहाँ पे भी एक्चुअल्स करके लिखा हुआ है, ये उसका अमाउंट हो गया है। मैंने कुछ बैलेंसेस को यहाँ पे हाईलाइट करके रखा है, जैसे ये एट्टी वन फोर थर्टी टू है, सेवेंटी एट फोर फिफ्टी है। उसके बाद फिर यहाँ पे फोर्टी वन टू ट्वेंटी का मैंने एंट्री कर दिया इकतीस जनवरी में, thirty five sixty sixty four का मैंने एंट्री कर दिया।
अब ये बैलेंस जो अपना बचना चाहिए, ये बचना चाहिए, तो बॉस को ऐसी ही रिपोर्ट चाहिए, लेकिन इसका इफेक्ट अपने बुक्स में ना आए, ये भी अपने को देखना है कि भैया अपन एंट्री तो कर दें लेकिन उसका इफेक्ट कहीं भी ना दिखाई दे। तो चलिए देखते हैं कैसे कर सकते हैं इस टाइप की एंट्रीज को हम लोग, कि जिससे अपनी रिपोर्टिंग भी प्रॉपर हो जाए लेकिन उसका इफेक्ट बैलेंस में ना जाए। अगर मैं अभी आपको अगर फाइनेंशियल रिपोर्ट्स दिखाऊं, यहाँ पे जैसे बैलेंस शीट हो गया, तो ये इस तरीके से अपनी बैलेंस शीट आ जाती है, प्रॉफिट लॉस अकाउंट आ जाता है, इस तरीके से कुछ दिखते रहता है। अपने ट्रायल बैलेंस आ जाते हैं दोस्तों, कुछ इस तरीके से ट्रायल बैलेंस दिखते रहते हैं। तो ये सारी रिपोर्ट्स जो अपनी करंट लाइबिलिटी में क्या है, करंट एसेट्स में क्या है, ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। अब जैसे आपको सैलरी पेबल करके दिख रहा है, अठहत्तर हज़ार रुपये देना है सैलरी अकाउंट में, और यहाँ पे दिख रहा है भैया इनको प्रोविज़न अपना जो रेंट वगैरह का पैसा है वो भी पेमेंट करना है, ये अपना एक सन्ड्री क्रेडिटर है, इनको भी अपने को पेमेंट करना है। तो दोस्तों सबको पेमेंट करना है अपने को फरवरी में, क्योंकि अपना इकतीस जनवरी तक की ये बुक्स है। पेमेंट कब करेंगे? फरवरी में करेंगे, लेकिन बॉस को अभी ही रिपोर्ट देखनी है कि भैया अपना इकतीस जनवरी तक का अगर पेमेंट कर दें तो इकतीस जनवरी तक की डेट में बुक्स का क्या स्टेटस रहेगा। तो इसका ज़्यादातर यूज़ तब होता है दोस्तों जब आपको बैलेंस शीट बनानी हो, मार्च का आपको बैलेंस शीट बनाना है या सितंबर का आपको बैलेंस शीट बनाना है या आपको Provisional Balance शीट बनानी है इकतीस जनवरी तक की, तब इन सब चीज़ों का यूज होता है। तो अपन एंट्री भी डाल दें, उसका इफेक्ट भी ना दिखाई दे बुक्स में, और अपना काम भी बन जाए, रिपोर्टिंग वगैरह भी अपनी बन के तैयार हो जाए। तो दोस्तों ऐसी एंट्रीज आप डायरेक्ट यहाँ पे लेज़र में नहीं कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे लेज़र में जैसे आपको चौरासी हज़ार बैलेंस दिख रहा है तो आप एंट्री यहाँ पे डाल दोगे तो फिर बाद में आपको उसको डिलीट करना पड़ेगा, और गलती से आप भूल गए डिलीट करना तो पता चला कि आप चेक भी इशू कर दिए, एक्स्ट्रा पेमेंट भी कर दिए, बहुत सारी प्रॉब्लम्स बहुत सारी हो सकती हैं। तो अपने को ऐसी एंट्री डालनी चाहिए कि एंट्री भी डल जाए लेकिन यहाँ पे बैलेंस में भी उसका कोई इफेक्ट ना आए। तो इसके लिए सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे वाउचर्स के अंदर में। वाउचर्स में आप जाएंगे, इधर आपको अदर वाउचर्स में चले जाना है। अदर वाउचर्स में जाएंगे, यहाँ पे आपको शो इनएक्टिव कर लेना है। शो इनएक्टिव करेंगे तो इधर आपको reversing journal करके दिखेगा, आप इस पर एंटर करेंगे, अगर आपका एक्टिव नहीं रहेगा तो एक्टिवेट कर लेंगे, यस करेंगे एक्टिव हो जाएगा। तो ये reversing journal करके अपना इस तरीके से आ जाता है दोस्तों वाउचर। इसमें अपने को एंट्री करनी है जिसको भी आप पेमेंट करना चाहते हैं इकतीस जनवरी तक का या किसी भी डेट तक का। अब जैसे ये मेरे क्रेडिटर हैं इन्फोटेक प्राइवेट लिमिटेड, मैं चाहता हूं कि तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं सोलह लाख समथिंग इतना कुछ बिल का पेमेंट इनको कर देता हूँ, कुछ पेंडिंग रह जाएगा तो उसको बाद में पेमेंट कर सकते हैं। यानी कि इनको इतने का अपने को हर महीने चेक इशू करना रहता है, तो इस महीने भी अपन ये वाला चेक इनको मान के चलना है भी इशू कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ मैं बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, एक एंट्री ये हो गई। ये लैंड लॉर्ड का ये भी पेमेंट कर देते हैं, रेंट वाला भी अपन डाल देते हैं। जैसे इक्यासी हज़ार रुपये यहाँ पे दिख रहा है तो आप इक्यासी का इक्यासी टोटल भी पे, पे कर सकते हैं। तो जितना आपको बैलेंस दिख रहा है बैलेंस का बैलेंस भी पे कर सकते हैं, या पर्टिकुलर मान लीजिए कोई एक ही बिल का आपको पेमेंट करना है तो एक ही बिल का आप पेमेंट करेंगे। वैसे ही अगर आपको सैलरी पेबल अकाउंट में जो भी बैलेंस है वो आपको पे करना है तो अपन इसको भी पे कर देते हैं। तो यानी कि जितना भी अपनी लाइबिलिटी बन रही थी जो पेमेंट करने की जनवरी तक की, उसको अपन अभी से शो कर दे रहे हैं। किसके थ्रू? reversing journal के थ्रू। इसको भी मैं सेव कर देता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे डे बुक में जाके दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे reversing journal की एंट्री कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रही है, थोड़ा तिरछी टाइप की है और बाकी एंट्रीज अपनी ब्लैक कलर की बोल्ड हैं। तो जो एक्चुअल अपनी एंट्री हुई रखी है वो बोल्ड हैं और जो अभी अपन reversing journal से एंट्री करके रखे हैं वो अपना थोड़ा सा हाईलाइटेड नहीं है। ठीक है, अब आपको डे बुक में ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। अगर मैं इनके लेजर में जाऊंगा तो ये एंट्री आपको लेजर में नहीं दिखेगी। ठीक है, अब मैं लेजर में गया, वो एंट्री इकतीस जनवरी में अपनी लेजर में नहीं दिख रही है। यहाँ पे भी वो एंट्री अपनी नहीं दिख रही है। वैसे ही आपका सैलरी अगर मैं पेबल अकाउंट में जाऊँ तो reversing journal वाली एंट्री यहाँ पे इनके बुक्स में नहीं दिख रही है। यानी कि इन एंट्रीज़ का उनके बुक्स में, इनके लेजर में कोई भी इफेक्ट नहीं आया हुआ है। अगर मैं यहाँ पे ट्रायल बैलेंस में भी जाऊँगा तो अभी लाइबिलिटी के अंदर में वो एंट्रीज अपनी नहीं दिख रही हैं जो दिखनी चाहिए थी। जो बैलेंस अपना पहले से दिख रहा था वही बैलेंस अभी भी यहाँ पड़ा हुआ है। तो दोस्तों अब अपनी वो वाली रिपोर्ट को यहाँ पे लेके आना है।
तो दोस्तों वो तो उसके लिए आपको।
तो दोस्तों उन एंट्रीज को कंपैरिजन में दिखाने के लिए अपने को एक सिनेरियो क्रिएट करना पड़ेगा। तो आपको क्रिएट में चले जाना है, यहाँ मास्टर्स में क्रिएट में चले जाना है और यहाँ पे टाइप करेंगे scenario, S C N A R I O type करेंगे, आ जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ एक नाम दे देना है, जैसे मैं यहाँ प्रोविज़न नाम दे दे रहा हूँ। ठीक है, अब जो reversing journal वाला वाउचर है उसको यहाँ पे ऐड कर देना है और इसको सेव कर देंगे। ये अपना काम हो गया, सिनेरियो अपना क्रिएट हो चुका है reversing journal का। अब जो भी अपने को रिपोर्ट निकालनी है उस रिपोर्ट के अंदर में अपने को चले जाना है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा न्यू कॉलम में, इधर आल्ट सी करेंगे, न्यू कॉलम करके आएगा, इधर चले जाना है, यहाँ पे आपको डेट डाल देना है। उसके बाद फिर मेथड ऑफ स्टॉक वैल्यूएशन करके इसको डिफ़ॉल्ट ही रखेंगे। स्टॉक आइटम वगैरह का भी यहाँ से वैल्यूएशन के हिसाब से आप सॉर्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे है type of value to show, इसमें कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं। लास्ट में एक प्रोविज़न का भी ऑप्शन है जो अभी अपन ने क्रिएट किया है, तो अपने को यहाँ पे प्रोविज़न करके सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ पे इंटर करेंगे, कोई एक पर्टिकुलर ग्रुप का ही बस निकालना है तो आप पर्टिकुलर एक ग्रुप ही सिलेक्ट कर सकते हैं, या तो आप प्राइमरी रखेंगे तो सभी का आएगा। तो अब जैसे मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक चीज़ आ रहा है एक्चुअल्स करके, ये आ रहा है प्रोविजंस करके। ठीक है, तो एक्चुअल्स करके अपना ये वाला है जितना अपना करंट डेट में बैलेंस है seventy eight, four fifty, seventy seven, fifty one, thirty five. इसको सन्ड्री क्रेडिटर्स को भी और एक्सपेंड करता हूँ तो अब यहाँ पे भी देख सकते हैं सेवेंटी सिक्स, सिक्सटी नाइन, ये तीनों में अपन ने जो एंट्री किया था ये करंट बैलेंस इसका इकतीस जनवरी का एक्चुअल बैलेंस ये है। प्रोविज़न के साथ में कितना बैलेंस बचा वो इधर दिया हुआ है सिक्सटी, ट्वेंटी थ्री, थर्टी नाइन। इधर न्यू कॉलम में यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है, इधर प्रोविजंस में गए, यहाँ पे इसको यस करें।
ठीक है, मैंने वहाँ पे बैलेंस वाले को भी यस कर दिया। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अब प्रोविज़न वेरिएंस वाला भी ऑप्शन इनेबल हो चुका है। तो यानी कि अपना एक्चुअल कितना है, प्रोविज़न के साथ में क्या अमाउंट आ रहा है और प्रोविज़न वेरिएंस कितना है वो भी आ चुका है अपना यहाँ पे। तो यही रिपोर्ट चाहिए थी बॉस को। सेम वैसे ही इस मेथड को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे बैलेंस शीट में भी रहेंगे तो भी सेम मेथड को आप इधर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको डिटेल में कर देता हूँ। तो मैंने इसको भी डिटेल में कर दिया और यहाँ भी सेम वही यूज कर सकते हैं। न्यू कॉलम में चले जाएंगे और सारा कुछ सेम वैसे ही अपने को यूज करना है। इधर प्रोविज़न सेलेक्ट कर लेंगे और इंटर कर देंगे। अब ये आपका प्रोविज़न के साथ में आ गया, एक्चुअल्स आ गया, प्रोविज़न आ गया। वापस से डिफरेंस भी देखना है तो यहाँ पे प्रोविज़न के बाद में एक ऑप्शन आता है शो वेरिएंस वाला, इसको भी यस कर देंगे। तो ये वेरिएंस भी आपको लास्ट में दिखाई देने लगेगा। तो एक्चुअल्स आ गया, प्रोविज़न के साथ में आ गया और कितने का वेरिएंस है वो भी आ गया, sixteen lakh eighty seven thousand, forty five thousand का इतने का वेरिएंस है। सेम यही चीज़ अपन प्रॉफिट लॉस अकाउंट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, सभी जगह के लिए सेम यही चीज़ यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप टैली का फ्यूचर बता सकते हैं कि एंट्रीज करने के बाद में आपके टैली डेटा का फ्यूचर क्या होने वाला है।
हाँ सर, हो गया सर, ये ये लीजिए सर रिपोर्ट मैं लेके आ गया हूँ, बन गया सर। आपका प्रीवियस बैलेंस, करंट बैलेंस और डिफरेंस भी साथ में आ रहा है सर, ये पूरा रिपोर्ट निकल गया। अरे वाह, वेरी गुड वेरी गुड, देखे कितनी आसानी से काम हो गया अपना। अच्छा ठीक है, जाओ। और हाँ, आप लोगों को भी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़।
तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ इसको शेयर भी ज़रूर करिए और चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.